और विनेश यह तो मेरे ही परिवार की है ओलम्पिक के बाद पियम ने कैमरे के सामने जिस विनेश फोगाट को अपने परिवार की बेटी की तरह बताया था आज वो जंतर मंतर पर धरने पर बैठी है जिस बजरंग पुनिया ने देश को उलम्पिक में मेडल दिलाया वो भी कुष्टी को बचानी के लिए धरने पर बैठे हैं जिन साक्षी मलिक ने देश को उलम्पिक में मेडल दिलाया वो भी धरने पर बैठे हैं ओलम्पिक खिलाडी अपनी लड़ाई आज अकेले लड़ रहे हैं और खिलाडियों के साथ फोटो सेशन कराने वाली सरकार तमाशा देख रही है क्यों? क्योंकि मामला जुड़ा है बीजेपी के सांसत से बीजेपी के सांसत व्रज भूशन शरन सिंग जो रैसलिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के प्रेसिडेंट है उनके खिलाफ ओलम्पिक मेडल विजेता खिलाडियों ने आर पार की लड़ाई छेड़ दी है खिलाडियों का साफ आरोप है कि यौन शोशन से लेकर खिलाडियों को बेवज़ा परेशान किया जाता है प्रतारित किया जाता है करना है क्योंकि मेरी बोड़ी उस तीज को रिक्वाइर करी है तो मैं इंडिसिप्लीन हूँ उन पर गंभीर आरोप लगा रही है तो उलम्पिक मेडल विजेता बजरंग पुनिया भी कुष्टी को बचाने के लिए देश भर के पहलवानों साथ आने की अपील कर रहे है अपना करियर दाव पर लगा कर बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट जैसे पहलवान धरने पर बैठे हैं और फजीयत होने लगी तो खेल वंत्राले ने अब 72 घंटे में जवाब देने को कहा है ब्रजभूशन सरेंसिंग दोस्तों यह मामला दिखाता है कि जो बड़े में नहीं आया है इससे पहले भी उनकी दादागीरी तब देखने को मिली थी जब खुले मंच में एक खिलाडी को ने थपड़ जड़ दिया था कुष्टी एक ऐसा खेल है जिसमें भारत लगातार पिछले कई सालों से अच्छा कर रहा है खास तोर पर ओलुम्पिक में हम म अक्षन भी हो जाए हम उमीद करते हैं कि जल्द से जल्द इस मामले में कोई निशकर्श निकाला जाता कि हमारी खिलाडियों को सड़क पर धरने पर ना बैठना पड़े क्योंकि ये देश के तौर पर हमारे लिए शर्मिंदगी है आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं दोस्तों कमेंट बॉक्स पर अपनी राए जरूर थे चैनल को जॉइन भी करें और सबस्क्राइब भी